राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल नितिन देओल में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान की रोपाई करते समय हमें कौन-कौन से उर्वरक कितनी कितनी मात्रा में डालने चाहिए। यदि किसान भाइयों धान की रोपाई करते समय आप बिल्कुल सही मात्रा में सही डोज उर्वरकों की देते हैं तो आपके जो धान की फसल होती है वो स्टार्टिंग से ही काफ़ी अच्छी ग्रोथ लेकर के चलती है और जब अच्छी ग्रोथ आपके धान की होगी तो अच्छी टिलिंग, अच्छा ब्यात आपका धान, धान कर पाएगा और बहुत अच्छा उत्पादन किसान भाइयों आपको लास्ट में जाकर के ये दे पाएगा। इसलिए किसान भाइयों जो हमारी पहली डोज होती है, पहली डोज बहुत ही अच्छी वाली आपको लगानी चाहिए। तो इस वीडियो में आज आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं कि धान की रोपाई करते समय आपको कितनी कितनी मात्रा में कौन कौन से उर्वरक डालने चाहिए, जिससे कि किसान भाई कम से कम 30 से लेके 35 कुंटल तक का रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन अपने धान की फसल से निकाल पाए। किसान भाई यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सके। चलिए शुरू करते हैं। किसान भाइयों, धान की फसल, फसल के अंदर रोपाई करने के या तो आपको एक दिन पहले ये उर्वरक डालने हैं या फिर किसान भाई जिस दिन आप रोपाई करेंगे, रोपाई करने के कम से कम 8 से लेके 10 दिन के बाद आपको ये उर्वरक डालने होते हैं। ऐसा बिल्कुल भी ना करें कि आज आपने धान की रोपाई करी और आज या आज से एक या दो दिन के बाद आप इन उर्वरकों को डालने लगे, क्योंकि किसान भाई जो हमारे धान की जो हमारी पौध लगी हुई होती है यह अभी तक इसने जड़ नहीं पकड़ी होती है और जब तक ये जड़ नहीं पकड़ेगा उससे पहले उसके अंदर बढ़ना ठीक नहीं है। तो कोशिश करें या तो आप रोपाई से एक दिन पहले इन उर्वरकों को डाल दें या फिर किसान भाई रोपाई के कम से कम 8 दिन बाद आपको ये उर्वरक डालने चाहिए। किसान भाई इसके अंदर आपको कौन-कौन से उर्वरक लेने हैं उनके बारे में बात कर लेता हूं। तो किसान भाई सबसे पहले आपको डीएपी की मात्रा लेनी है किसान भाइयों 40 किलोग्राम। और किसान भाई ये जो डोज मैं आपको बता रहा हूँ ये प्रति एकड़ के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, यानी कि डीएपी आपको लेना है 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। किसान भाई डीएपी बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर कार्य करेगा। यदि आप बिल्कुल रोपाई के समय पर इसे डालते हैं तो ये जड़ों को बहुत तेजी के साथ नीचे बैठने में मदद करेगा और तेजी के साथ ये टिल्लिंग करने में भी आपको मदद करेगा। इसके साथ किसान भाइयों आपको यूरिया की मात्रा लेनी है 20 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। यूरिया की मात्रा इस समय पर यदि किसान भाइयों आप लेते हैं तो आपका जो पौधा होगा वह शुरू से ही हरा भरा होकर के चलेगा। इसके साथ साथ किसान भाइयों आपको एमओपी पोटास यानी कि म्यूरेट ऑफ पोटास जो आती है इसकी मात्रा किसान भाइयों 30 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से किसान भाइयों आपको लेनी चाहिए। इस तरीके से किसान भाइयों डीएपी, यूरिया और एमओपी इन तीनों को मिक्स करके आप अपने धान की रोपाई के एक दिन पहले या फिर 8 दिन के बाद इन्हें डालना चाहिए। इस तरीके से किसान भाइयों आप डीएपी, और यूरिया और एमओपी डाल सकते हैं। इसके बाद किसान भाइयों बचती है जिंक। जिंक जो है हमारी धान की फसल के लिए बहुत ही ज़रूरी आवश्यक पोषक तत्व है। यदि आप धान की फसल के अंदर किसान भाइयों जिंक का प्रयोग नहीं करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा कमी आपकी पैदावार में दिखाई देगी। तो किसान भाई जिंक की मात्रा आपको 10 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी चाहिए और जिंक किसान भाइयों आपको 21% वाली लेनी है। लेकिन ठहरिए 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 किसान भाइयों, डीएपी के साथ आप जिंक बिल्कुल भी उपयोग में नहीं ला सकते। तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो आप जब ये रोपाई के समय पर इन खादों को डाल देंगे तो इन खादों को डालने के कम से कम 15 दिन के बाद, 15 से 17 दिन के बाद आपको 10 किलोग्राम जिंक जो 21% वाली आपको मिलती है, इसे आप एक एकड़ के अंदर डाल सकते हैं। प्रति एकड़ के हिसाब से 10 किलोग्राम आपको जिंक डालनी होगी। इस तरीके से किसान भाइयों आप रोपाई के समय पर जितने भी खाद मैंने आपको बताए हैं इन्हें डाल सकते हैं और बहुत अच्छा उत्पादन अपनी धान की फसल से निकाल सकते हैं। धान में लगने वाले रोग, धान में लगने वाले स्प्रे और धान में जो बाद में हमें कोई कीटनाशक या या फिर फंगिसाइड का उपयोग करना है, उनके लिए भी समय समय पर मैं वीडियो बना करके देता रहूँगा।